टॉपिक करते हैं एरियल वेलोसिटी। एरियल वेलोसिटी क्या होती है उसके लिए कंसीडर कर लेते हैं एक central orbit. ये central orbit एक प्लेन कर्व है और एज्यूम कर लेते हैं कि ये सेंटर ऑफ सेंट्रल फोर्स है और ओ एक्स ले लेते हैं इनिशियल लाइन और किसी टाइम टी पर पार्टिकल की पोजीशन ले लेते हैं पी और इसके कोऑर्डिनेट्स ले लेते हैं आर और थीटा। मीन ये जो डिस्टेंस ओ पी है वो आर है और ये ओ पी इनिशियल लाइन के साथ में थीटा एंगल बना रही है। अब टी टाइम पे तो पार्टिकल की पोजीशन पी है, किसी और टाइम वो कहीं और होगा। मीन ये पार्टिकल क्या कर रहा है, धीरे धीरे मूव कर रहा है, तो टाइम के साथ साथ इसकी पोजीशन भी चेंज हो रही है। तो जैसे जैसे ये पार्टिकल मूव कर रहा है इसकी पोजीशन चेंज होती जा रही है, वैसे वैसे ये जो रेडियस वेक्टर है वो भी क्या कर रहा है, अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है। और मान लेते हैं किसी time T plus delta T पर ये पार्टिकल है वो क्यू पोजीशन पे होगा। Mean delta time, delta T time में ये पार्टिकल क्यू पोजीशन ऑक्यूपाई कर लेते हैं। उस टाइम इसकी पोजीशन ले लेते हैं आर प्लस डेल्टा आर और ये एंगल हो जाएगा थीटा प्लस डेल्टा थीटा, तो ये एंगल रह जाएगा डेल्टा थीटा। तो ये ओ पी क्यू एक सेक्टर बन गया। अब इस सेक्टर के एरिया में टाइम के साथ में कितना चेंज आ रहा है ये बताना क्या कहलाएगा, एरियल वेलोसिटी। एरियल वेलोसिटी क्या बताती है, rate of change of area of sector traced by the radius vector. तो हम कह सकते हैं कि एरियल वेलोसिटी क्या होती है कि जब भी कोई पार्टिकल है किसी प्लेन कर्व के अलोंग मूव करता है तो उसके सेक्टोरियल एरिया में टाइम के साथ में जो चेंज आ रहा है तो उसे हम कहते हैं areal velocity. When a plane, when a particle moves along a plane curve, the rate of change of sectorial area, कि पार्टिकल जब प्लेन कर्व के अलोंग मूव करता है तो उसके सेक्टोरियल एरिया में जो चेंज आता है traced out by the radius vector joining the particle to a fixed point, जो कैसे ट्रेस किया जाता है, किसी पार्टिकल को फिक्स पॉइंट से ज्वाइन करके, इसे कहते हैं areal velocity of the particle. Next एक थ्योरम।